तो से और वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्रिदिट गार्ड़ का पैसा फ्री में अपने बैंक कांट में कैसे टांफ करना वह 6 विड़ियो में लょक देखेंगे लैस मैंने अभी पहले व्यडियो मिनाया था एक बहुंग दिन पहले विडियो मनाया था फ्री चार्ज का बिजनेस अकाउंट तो वहां से जब मैंने लिंक क्रेड करके मैंने तो ट्रांसफर करके दिखा दिया बट कुछ लोगों ने कहा कि लिंक एरर आ रहा है तो लिंक एरर क्यों आ रहा है इसका भी तरीका मैं आपको लाश में बता दूँगा वीडियो के और आज मैं इस वीडियो में आपको दो तरीके बताऊंगा दोनों तरीकों को लाइफ प्रूफ दिखाऊंगा एक रूपए भी चार्ज नहीं लगता है चाहे आप जितना भी पैसा ट्रांसफर करो वैसे बहुत सारे तरीकें हैं केरिट गार से पैसे निकालने के बहुत सारी आपको वीडियो मिल जाए खासकर अभी पेटियम का चलना है कि लोग बता रहे हैं पेटियम पे आप पैसा निकालो 2.5 प पेटियम पे 2% केश बैक है और 30 नौंबर तक है वो तो वहां से अगर आप करते हो तो आपको 2.35% या 2.4% 2.5% चार्ज लगने वाले हैं आपके क्रेडिट कार्ट से जो पैसा ट्रांसफर करोगे वहां फिर आके बात यह होती है अगर आप पैसा निकालते हो तो आपको च मैं आपको इस वीडियो में बीच में या लाश में आपको बता दूँगा कि मेरा एकाउंट कौन सा है कि जिससे मैं केडिर कार्ट का पैसा निकालता हूं और चार्ज नहीं लगते हैं और लिंक जो इन्वैलिड लिंक बताती है वो भी मेरे में नहीं बताएगी तो चलिए हम लोग चलते हैं मोवाइल के स्क्रीन पर लाइप ब्रूफ देखते हैं कि क्या केडिर कार्ट से पैसे हम लोग निकालते है तो चार्ज लगता है या नहीं तो चलिए चलते हैं मॉवाइल के स्क्रीन ղगते हैं free charge normal application होता है उसकी बात कर लेता है यहाँ पे जो rent के लिए payment का option होता है उसके मैं आपको दिखाता हूँ इसमें कितना charges लगने वाला है तो अगर आप normal free charge से credit card का पैसा transfer करते हो तो आप यहाँ पे देख सकते हो मैं दिखाने कोशिश कर रहा हूँ आपको यह देखें enjoy lower service on rent payment starting 1% यानि आपको 1% charges लगेगा free charge application से चलिए अब हम लोग चलते हैं free charge के business जो merchant account होता है उस पे हम लोग चलते हैं यहाँ यह एक ऐसा application है इससे आप unlimited पैसा निकाल सकते हो credit card से अपने bank account में अगर आपका link invalid आता है तो भी मैं आप बताऊंगा क्या करना है यहाँ पे आप देखो request money पे आप एक लाख रुपए हम सीजे सीजे एक लाख रुपए यहाँ पे डाल देंगे और मैं आपको live proof दिखा रहा हूँ कोई भी invalid link नहीं आएगा request money पे click करना है और जैसे ही हम लोग request money पे click करेंगे तो इसका link generate हो जाता है हमारे पास दो WhatsApp है एक WhatsApp से मैं अपने दूसरे WhatsApp पे link send कर देता हूँ तो चलिए हम link send कर देते हैं और यह आ चुका है अब हम इस link पे click करके आपको दिखाते हैं कि charges एक रूपए नहीं लगेगा और payment अराम से हो जाएगा तो आप यह देखिए link open हो रहा है तो यह देखिए उपर दिया है 1,00,00 रूपीज ठीक है आप यहाँ पे card का number CV number डाल के आप निकास सकते हो लेकिन यहाँ देखिए आप amount में you pay 1,00,00 और यहाँ पे click करेंगे तो यहाँ आपको दिखेगा कि product amount 1,00,00 है और जो convince charges होता है वो 0 है आप यहाँ पे देख सकते हो convince charges 0 है तो अगर आपका invalid link आता है तो मैं बता दूँ जो मेरा account है free charge का जो मेरा account है वो merchant account है तीक है जैसे आप play store से merchant account आप business account download करके वहाँ से अगर account create करते हो तो शायद आपको problem हो सकती है बट मेरा जो दोनो है वो merchant account है merchant account का मतलब कि मेरी office में जैसे paytium वाले आये थे और वो मेरा merchant account create करके गए ऐसे ही free charge वाले आये थे वो मेरा merchant account create करके गए तो अगर आपको दिक्कत आ रही है तो आपको ये बात पता है कि paytium वाले या free charge वाले ये लोगों को target होता है कि merchant account create करने का target होता है इन्हें तो आप इनसे count rate कर सकते हो अपने शहर में पता करिए तो आप इनसे countate करके अपना एक merchant account create करा सकते हो free में और उसके बाद आप मेरी तरह पैसे निगाल सकते हो unlimited कोई भी आपको charges नहीं देने की जरूरत है बस एक reason यही हो सकता है आपका जो invalid link आ रहा है शायद इसी वज़े से आ रहा है क्योंकि मेरा merchant account है मेरी office में वो लोग आकर और मेरा account create करके गयते account free में create होता है आप किसी से भी countate कर सकते है उन्हों को target होता है जैसे आप बोलोगे वो तुरंद बना देंगे आपका merchant account तो अगर आपको credit card से पैसे निकालना है free 0% charges पे तो आपको अपना merchant account create करना ही पड़ेगा या किसी के पास merchant account हो तो उसके account से आप जाकर इस तरीके से पैसा अपना निकाल सकते हैं तो guys अभी के लिए सिर्फ इतना ही फिर मिलेंगे